Hello welcome to Helix banking का जो सीरीज जो अपना चल रहा है, इसमें आज अपन डिस्कस करेंगे Minting Coins in India ठीक है? Minting कॉइन का मतलब होता है जो अपने जो रुपए के जो सिक्के बनते हैं, एक रुपये, दो रुपये, दस रुपये का जो सिक्का जो बनता है, और इनको बोलते हैं अपन, जहाँ पर ये बनता है इसको बोलते हैं अपन Minting, या फिर इसको बोलते हैं मिंट, ठीक है? इंग्लिश में इसको बोलते हैं मिंट मिंट का मतलब होता है, और हिंदी में इसको बोलते हैं टकसाल, ठीक है। और जहाँ पर पैसे जो है नोट छपते हैं उसको बोलते हैं अपन प्रिंटिंग प्रेस, ठीक है। So minting coin in India, कौन कौन से कॉइन्स जो हैं वो Minting Coins हैं, कॉइन का जो है कॉन्सेप्ट जो है वो क्या है, कितने रुपए तक का कॉइन हम छाप सकते हैं, कौन सी मेटल अपन यूज कर सकते हैं, ये सारा अपन डिस्कस करेंगे। वीडियो इंपॉर्टेंट है, IBPS, SBI जितने भी बैंकिंग एग्जाम होते हैं और जो डिपार्टमेंटल एग्जाम जो होते हैं JAIIB का और CAIIB, इनके लिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है। सो आइए डिस्कस करते हैं minting coins in India. So according to the coinage act 1906, ठीक है, 1906 का जो कॉइनेज एक्ट है उसके हिसाब से government of India has a sole right of mint coin. Bharat सरकार के पास एक अ, अकेला जो है उत्तराधिकार है, अकेला जो है वो अधिकार है कॉइन बनाने का, सिक्के बनाने का, ठीक है। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट तो ये है कि RBI जो है वो कॉइन नहीं बनाती है, जबकि रुपए का जो नोट जो है सारे नोट जो है वो सारे के सारे कौन बनाती है, RBI बनाती है। एक रुपए का जो नोट है उसके अलावा जितने भी सारे नोट हैं वो सारे नोट जो RBI बनाती है, और सिक्के जो हैं वो सारे के सारे कौन बनाती है, भारत सरकार जो बनाती है। तो according to the coinage act 1906 government of India जो है वो बना सकती है कॉइन को। Government of India supplies the coin to the reserve bank. Government of India coin बनाएगी, उसके बाद RBI को देगी और RBI इनको फिर सर्कुलेट करेगा अपनी ब्रांचेज में और बैंकिंग की ब्रांचेज में, ठीक है। कॉइनेज एक्ट 1906 उसके अकॉर्डिंग जो है वो कोई भी जो सिक्का है वो एक हज़ार रुपये तक का सिक्का जो है हम बना सकते हैं, ठीक है। एक हज़ार रुपये तक के सिक्के की हमारी अथॉरिटी है, ठीक है। जैसे कि आपने देखा होगा न्यूज़पेपर्स में कि पचास रुपये का सिक्का जो है बनाया गया है ओनर में, सौ रुपये का सिक्का जो बनाया गया है, तो वो सर्कुलेशन के लिए नहीं होता है। मार्केट में जो सिक्का जो है अभी अवेलेबल है, पहले दस रुपये तक का सिक्का अवेलेबल था, आजकल बीस रुपये का सिक्का जो है वो आ चुका है, ठीक है। लेकिन हम मार्केट में भी एक हज़ार रुपये तक का सिक्का ला सकते हैं, ठीक है। और अगर मैं नोट की बात करूँ तो नोट जो है वो दस हज़ार रुपये तक का नोट जो है प्रिंट अपन कर सकते हैं बिना किसी अमेंडमेंट के, क्योंकि लॉ में जो है ये लिखा हुआ है, कॉइनेज एक्ट में तो ये लिखा हुआ है, और reserve bank of India act जो है उसमें नोट के बारे में लिखा हुआ है कितना नोट अपन छाप सकते हैं, ठीक है।
कॉइन इन इंडिया जो है वो presently being issued in the denomination, ठीक है। आज की तारीख में अगर मैं बात करूँ तो इंडिया में जो कॉइन है वो पचास पैसे का, एक रुपये का, दो रुपये, पाँच रुपये, दस रुपये और बीस रुपये का जो है अभी स्टार्ट हुआ है, ठीक है। तो ये जो है वो कॉइन जो है चलते हैं। अब आप सोच रहे होंगे पचास पैसे का कॉइन जो नहीं चलता है, ठीक है। तो पचास पैसे का मार्केट में है नहीं, लेकिन RBI के अकॉर्डिंग पचास रुपये पैसे का जो सिक्का जो है, ठीक है, वो अभी लीगल टेंडर में है। कहने का मतलब बैंक उसको लेने से मना नहीं कर सकती है, ठीक है। और पचास पैसे का जो पचास पैसे और उससे जो छोटे कॉइन है उनको अपन बोलते हैं स्मॉल कॉइन। जैसे पच्चीस पैसे का कॉइन था पहले, आजकल है नहीं है, ओनली पचास पैसे का ही है। और एक रुपये और उससे बड़े का जो कॉइन है उसको अपन बोलते हैं रुपी कॉइन, ठीक है। ये है rupee coin. Coin in the denomination of one paisa, two paisa, three paisa, पाँच पैसा, दस पैसा, पच्चीस पैसा और बीस पैसा जो है have been withdrawn from circulation with the effect from that June तीस दो हज़ार ग्यारह। तीस जून 2011 को RBI ने इन जो सिक्के हैं ये एक पैसे से लेकर पच्चीस पैसे तक के सिक्के जो हैं वो लीगल टेंडर जो है, लीगल टेंडर का मतलब होता है RBI की लैंग्वेज में अथॉरिटी होती है, ठीक है, लीगल, ठीक है, लॉ के अकॉर्डिंग जो है इसको बनाया जाता है लीगल टेंडर को, ठीक है। तो आजकल ये लीगल टेंडर में नहीं है, 2011 के बाद में ये सिक्के। बाकी जो ऊपर जो भी स्लाइड में लिखे हुए हैं पचास पैसे से लेकर बीस रुपये तक का जो सिक्का है वो लीगल टेंडर में है, ठीक है। डिस्ट्रीब्यूशन की अगर मैं बात करूँ कॉइन की तो coin are are received from the mints, mint से रिसीव किए जाते हैं। ये किसके पास? RBI, गवर्नमेंट के पास, गवर्नमेंट इनको देती है RBI के पास, RBI इनको देती है रीजनल इश्यू ऑफिस में, सब ऑफिस में, ठीक है। और इसका जो पूरा का पूरा जो करेंसी चेस्ट नेटवर्क जो है, करेंसी चेस्ट का नेटवर्क का मतलब होता है आ, हर एक बैंक का हर एक शहर में, जैसे कि जिस बैंक, जिस शहर में RBI का ऑफिस नहीं है वहाँ पर RBI के तौर पर जो है वो बैंक RBI की तरह काम करती है कॉइन और नोट का डिस्ट्रीब्यूशन और कलेक्शन का, इसको बोलते हैं अपन करेंसी चेस्ट। तो मेनली जो है जहाँ पर भी RBI नहीं होती है वहाँ पर SBI जो है वो करेंसी चेस्ट के तौर पर काम करती है। बाकी और भी बैंक जो है करेंसी चेस्ट के तौर पर काम कर सकती है, ये RBI के अकॉर्डिंग होता है, RBI इसको बनाती है। तो कॉइन डिपो जो है वो मेंटेन की जाती है बैंक्स के द्वारा और government treasuries spread across the country. कहने का मतलब बैंक जो है उनके लिए इसको दिया जाता है करेंसी चेस्ट के लिए, फिर वो उनको सर्कुलेट करती है। These office issues coin the public directly through their counters and also send coin remittance to the currency chest and small coin depot, ठीक है। बैंक जो है वो डायरेक्ट इनको कस्टमर्स को दे सकती हैं और कस्टमर्स से लेकर डायरेक्ट ये बैंक ऊपर जो है सर्कुलेशन में इनको ला सकती हैं।
There are 4422 currency chest branches and 300 3784 small cost coin depot ठीक है, कंट्री में इतनी है, ये इनकी नंबर्स जो है वो बढ़ते रहते हैं, तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं है। और करेंसी चेस्ट जो है वो स्मॉल कॉइन डिपोट जो है वो डिस्ट्रीब्यूट करती हैं कॉइन को पब्लिक कस्टमर्स के लिए और अदर बैंक ब्रांचेज के लिए, ठीक है। जैसे कि SBI जो है यहाँ पर चेस्ट ब्रांच है किसी भी शहर में, ठीक है, तो SBI जो है वो जितने भी सारी ब्रांचेज जो हैं, बैंक हैं, शहर में काफ़ी बैंक ब्रांचेज होती हैं, उन सब के लिए जो है इसको कॉइन को डिस्ट्रीब्यूट करेगी। नोट्स को भी ऐसे ही डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है सेम, ठीक है। Coin are minted in the four four India government mints Bharat सरकार की चार जो हैं मिंट हैं, टकसाल हैं सरकारी, उनमें जो है कॉइन बनाए जाते हैं। तो इनका नाम है, एक तो मुंबई में है, ठीक है, मुंबई महाराष्ट्र में है और इसको एस्टाब्लिश किया गया था उन्नीस सौ उनतीस में ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा, ठीक है। एक है अलीपुर में, कोलकाता वेस्ट बंगाल जो है, ये एस्टाब्लिश की गई थी उन्नीस सौ उनतीस में सेम ब्रिटिश गवर्नमेंट द्वारा, सैफाबाद, ठीक है। और एक है चेरापल्ली में, चेरापल्ली में है हैदराबाद, जो कि तेलंगाना में आता है अभी, ठीक है, तेलंगाना वाला जो सेक्शन है इसमें जो है आता है। एस्टाब्लिश की गई थी ये 1903 में by the government of the erstwhile Nizam, Nizam जो थे हैदराबाद के वहाँ पर, उनके द्वारा जो इसको बनाया गया था, ठीक है। And taken over the government of India, 1950 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसको टेक ओवर किया था और स्टार्ट minting सिंस उन्नीस सौ तिरपन, उन्नीस सौ तिरपन से जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है यहाँ पर minting कर रही है। और एक है नोएडा में, उत्तर प्रदेश में, 1986 में इसको बनाया गया था और स्टार्ट किया था minting stainless steel coin from 1988, that is very important, ठीक है। पहले जो कॉइन थे तो थोड़ा आते थे एल्यूमिनियम के, ठीक है, एक पैसे दो पैसे के अगर आपने कहीं देखे हों, आप गूगल पर सर्च कर सकते हैं, तो वो एल्यूमिनियम के आते थे, ठीक है। उसके बाद जो है स्टेनलेस स्टील के जो सिक्के जो आप अभी देख रहे हैं, ठीक है, दस रुपये का सिक्का और बीस रुपये का सिक्का जो है, और पाँच रुपये का सिक्का, पाँच रुपये का जो सिक्का आता है वो तांबे का आता है एक, और एक होता है स्टील वाला। इन तीनों के अलावा जितने भी सिक्के हैं, एक रुपये का, दो रुपये का, वो सारे के सारे स्टेनलेस स्टील के सिक्के हैं, ठीक है। और पहले जो इंडियन कॉइनेज जो एक्ट है 1906, जो अपन स्टार्टिंग से अभी डिस्कस कर रहे हैं, तो इसमें जो है वो एक ही मेटल जो है आप यूज कर सकते थे, एक ही मेटल जो है वो यूज कर सकते थे कॉइन के लिए। लेकिन 1911, 1906 का जो ये कॉइन एक्ट है, ये 2011 का जो अमेंडमेंट एक्ट है कॉइनेज एक्ट, उसमें जो है इसको अमेंड किया गया है और अब आप एक से ज़्यादा जो मेटल जो है एक ही कॉइन में यूज कर सकते हैं। जैसे कि दस रुपये का सिक्का, उसमें बीच में स्टील होता है और कॉर्नर पर जो है वो तांबा होता है। ये एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है। सो इंडियन कॉइनेज एक्ट 2011, उसके अकॉर्डिंग आप इसको यूज कर सकते हैं। मल्टीपल जो है एक से ज़्यादा जो है वो यूज अपन कर सकते हैं।
ठीक है। Each mint has its mark, जितनी भी मिंट है उनका हर एक मिंट का जो है अपना अपना एक मार्क होता है, ठीक है। सो हर एक मिंट का अपना एक मार्क है और उसके लिए अपन क्या है कि इसको जो सिक्के हैं अपन के पास जो भी सिक्का है आपके पास, आप उसको देखिए और आप उससे पहचान सकते हैं कि ये कौन सी मिंट में बना हुआ है, ठीक है। तो हर एक का मिंट का जो है वो सिक्का है। तो मुंबई वाली जो मिंट है इसको बॉम्बे मिंट कहते हैं। सो इसके जो ईयर जो है इसके नीचे देखिए स्मॉल डॉट है डायमंड वाला, ये वाला। तो जिस भी सिक्के पर डायमंड का जो ये मार्क है वो उसका मतलब है कि ये जो सिक्का है वो मुंबई की मिंट में बना हुआ है। कोलकाता की मिंट जो है उसके नीचे कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो कोलकाता की मिंट जो है, कलकत्ता मिंट जो है, no mint mark beneath the date of coin. अगर कोई भी मार्क अगर नहीं है तो ये जो कॉइन है वो है कोलकाता मिंट का। हैदराबाद की जो मिंट है, हैदराबाद की मिंट है, इसके नीचे आता है स्टार का साइन, ठीक है, दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। और लास्ट जो है नोएडा की जो मिंट है, नोएडा की मिंट है, उसके नीचे आता है सर्कल, स्मॉल डॉट आता है, इसको सर्कल बोल सकते हैं या डॉट बोल सकते हैं, thick dot under the date of the coins. तो इस तरीके से अपन पता लगा सकते हैं कि ये कितने प्रकार का आ, किस जो है मिंट का जो है वो कॉइन है, ठीक है। और लेटेस्ट अपडेट के लिए अपन इसको RBI की जो वेबसाइट है उस पर देख सकते हैं। अगर मिंट में कम होता है, ज़्यादा होता है, मिंट जो है वो इंक्रीज की जा सकती हैं, किसी भी मिंट की सप्लाई जो है वो बंद की जा सकती है। तो अगर करंट अफेयर में कोई भी और टॉपिक जो है, कोई भी और डिटेल, कोई भी और इन्फॉर्मेशन जो आती है तो वो इससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। बाकी ये जो पोर्शन मैंने अभी आपको बताया है ये सारा के सारा जो है वो स्टैटिक जो है जीके है उसकी दृष्टि से इम्पोर्टेंट है। अगर करंट में अगर इससे रिलेटेड कुछ होता है तो वो इससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ठीक है। सो मिंट कॉइन का जो अपना ये चैप्टर है वो यहीं पर ख़त्म होता है। ये अपना यूट्यूब चैनल है, इसको लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसका बेनिफिट हो, ठीक है। और ये अपने इंस्टाग्राम अकाउंट है, आप इनको फॉलो कर सकते हैं वीडियो की इन्फॉर्मेशन के लिए, ठीक है। So thank you for watching, like share and subscribe.